नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर padtal duniya bhar ki. अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति इतनी दिलचस्प है कि इसमें अगला दांव क्या होगा, कहां होगा, इसका अंदाजा भी लगाना मुश्किल हो जाता है, सिर्फ हमारे और आपके लिए नहीं बल्कि नेताओं के लिए भी। मिसाल के तौर पर देखिए, जी ट्वेंटी में जो इंडोनेशिया में हुआ, बाली में हुआ, उसमें सबसे बड़ी तस्वीर जो भारतीय मीडिया पर आई वह आई कि किस तरह से चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुलाकात करते हैं। और इस समय जब हम आपसे बात कर रहे हैं, भारत और चीन की जो सीमा है, अरुणाचल प्रदेश, तवांग वाला इलाका, वहां पर सैनिकों की भिड़ंत की खबरें आ रही हैं, तनाव चल रहा है। इस तरह से अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति और घरेलू राजनीति और सीमा विवाद मोड़ लेता है। इसी के मद्देनजर आज हम चर्चा करेंगे दो अहम घटनाक्रमों पर। पहला घटनाक्रम जो इस पूरे वेस्ट एशिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अहम है, वह है चीन का सऊदी अरब से मुलाकात करना, अरब लीग के साथ मुलाकात करना, रियाद डिक्लेरेशन का सामने आना और इस तरह से अमेरिका को सीधे सीधे चुनौती देते हुए दिखाई देते हैं चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग। और दूसरी खबर लातिन अमेरिका से। लातिन अमेरिका का अहम देश Peru, वहां पर जिस तरह से राजनीतिक उठापटक चल रही है, छह राष्ट्रपति छह साल में, और साथ ही Argentina, Argentina की जो उपराष्ट्रपति हैं क्रिस्टीना, जो बहुत लोकप्रिय हैं वहां की नेता, उनके खिलाफ किस तरह से कानूनी कार्रवाई की तैयारी हो रही है। आखिर इन तमाम खबरों का सच क्या है, मर्म क्या है, इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। सबसे पहले प्रबीर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो एक अहम डेवलपमेंट हुआ है, चीन की जो मुलाकात हुई है सऊदी अरब से, वहां पर जिस तरह से शी जिनपिंग ने अपना पूरा जलवा दिखाया और जिस तरह से एक दूसरे ढंग से अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति को दिशा दी, क्योंकि अभी तक सब लोग जानते थे कि अमेरिका एक धुरी के तौर पे काम कर रहा है इस पूरे इलाके में, उसका काफी दबदबा था। ये जो मुलाकात है ये कई मायनों में दूसरे संकेत दे रही है, इस मुलाकात को कैसे देखा जाए?
देखिए, अरब दुनिया या वेस्ट एशिया की दायरा जो है उसको अगर आप देखें, उस पर नॉर्थ अफ्रीका के अरब मुल्क भी एक हिसाब से शामिल होते हैं। उसमें अमेरिका का दबदबा बहुत सालों से है। अंग्रेज़ जाने के बाद, इन मुल्कों से फ्रेंच जाने के बाद इनकी आ, क्या कहेंगे
पूरी कमान जो है उनके पास है,
कमान जो है अमेरिका के पास था अभी तक। और इसके साथ साथ इन इलाका, क्योंकि ऑयल रिच है, तेल, पेट्रोलियम, गैस, नेचुरल गैस दोनों इस यहाँ पर काफ़ी मात्रा में मिलती है। दुनिया की एनर्जी जो मानचित्र है इसमें एक अहम भूमिका इस इलाका प्ले करता है। तो ये देखते हुए वहाँ पर चीन की वहाँ पर पहुँचना, इस पैमाने पे उनके साथ मुलाकात होना, Saudi Arabia से मुलाकात होना जो कि दुनिया की सबसे ज़्यादा रिसोर्स रखते हैं हाइड्रोकार्बन्स की, इसके बाद अरब लीग के साथ मुलाकात, ये ज़रूर इस बात का संकेत है कि दुनिया की राजनीतिक मानचित्र बदल रहा है। बदल रहा है इस बात पे कि इसमें दो परिवर्तन है। एक तो है कॉलोनियल दुनिया जब ख़त्म हुई, जो अंग्रेज़, फ्रांस, इन मुल्कों की हुकूमत एक तीसरी दुनिया जिसे हम कहते हैं उससे ख़त्म हुई। उसके बाद अमेरिका और सोवियत यूनियन की जो कंपटीशन एक हिसाब से कह सकते था, वो 90s के बाद एक पूरी अमेरिका के हेजेमोनिक रोल बन, बनता है, वो इस वक्त टूटते नज़र आ रहा है। कॉलोनियल मुल्कों की जो ये इन्फ्लुएंस था अफ्रीका में अभी भी फ्रांस की है, अंग्रेज़ की काफ़ी थी, ये सब ख़त्म हो रहा था, दिख रहा था, पर लग रहा था अमेरिका उसको टेक ओवर कर रहा है।
टेक ओवर कर लेगा।
पर ये यहाँ पर अब लग रहा है कि अफ्रीका, एशिया, लैटिन अमेरिका भी ये अलग दिशा में चलना चाहते हैं। वो चाहते हैं हमारी एक आज़ाद अस्तित्व दुनिया में हो। इसमें देखिए अरब दुनिया में काफ़ी आपस में काफ़ी लड़ाई है।
आपस में काफी संघर्ष है और सब लोग बैठते भी नहीं एक साथ।
इराक और Iran के पहले जंग हो चुका है, अभी सीरिया में एक हिसाब से जंग चल रहा है।
जी।
बहुत सारे उनके अंदर के टकराव होने के बावजूद वो सब यहाँ पर आए और एक एक हिसाब से चीन के साथ एक संबंध बनाने की उनकी इच्छा जाहिर की,
जी, मैं दर्शकों को बता दूं कि जो 21 अरब लीग देश हैं अरब लीग के, वो काफी अहम हैं। और अगर जो नक्शा हम देखें तो नक्शे में दिखाई देता है कि इनकी अलग-अलग जो पृष्ठभूमि है, राजनीतिक पृष्ठभूमि अलग रही है, राजनीतिक झुकाव अलग रहा है, लेकिन सबका साथ आना और एक रियाद डिक्लेरेशन भी होना चीन के साथ, ये अपने आप में बहुत दूरगामी कूटनीतिक असर पड़ेगा इसका, ऐसा लगता है।
राजनीतिक और अर्थनीतिक भी। तो ये भी समझने की ज़रूरत है कि एनर्जी इस वक्त एक बहुत अहम भूमिका अंतर्राष्ट्रीय जियो स्ट्रेटजी का है इकोनॉमी में एक प्ले कर रहा है, बहुत बड़ा भूमिका अदा कर रहा है। तो क्योंकि तेल का भंडार बड़े पैमाने सरप्लस है, अमेरिका का भंडार इतना ही बड़ा है, पर सरप्लस दुनिया के लिए बहुत ज़्यादा नहीं है। रूस के पास सरप्लस है, इस इलाके में सरप्लस है, वेनेजुएला के पास सरप्लस है, तो और अगर आप देखें Iran के पास सरप्लस है, तो अगर आप देखें अमेरिका सबके साथ इस वक्त लड़ाई में है, सिर्फ वेस्ट एशियन के कुछ मुल्कों को छोड़ के।
जी।
तो यहाँ पर इस मुल्कों का ये शी से मुलाकात ये दर्शाता है कि वो अपना अस्तित्व, अपना राजनीतिक लाइन जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे वो करना चाहते। आपस की टकराव के अलावा उनके आपस में भी टकराव है, ऐसा नहीं कुवैत के साथ, Saudi Arabia के साथ, कतर की, इन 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 मुल्कों की भी आपस की टकराव, इराक कुवैत का तो पुरानी बात है।
जी। जी। पुराना संघर्ष।
तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र जो बदल रहा है, इस पे ये भी शामिल है कि जी सेवन जो घोषणा करती रहती कि इंटरनेशनल ऑर्डर जो है, क्या ये हम निर्धारित करेंगे, क्या सही है क्या गलत है हम बताएंगे, लग रहा है कि ये नहीं चल रही है। और आर्थिक स्ट्रक्चर क्योंकि तेल पे दुनिया की काफ़ी बना हुआ है, इसको देखते भी तेल और गैस की जो भंडार यहाँ से है, इसको देखते हुए क्या यूरेशिया की तरह फिर जाएंगे, क्या एशिया, सेंट्रल एशिया, रशिया, चीन, भारतवर्ष, इन मुल्कों के साथ इनके संबंध गहरा होगा, क्या ये लोग अपना एक आज़ाद अस्तित्व बना के 22 जो आप इक्कीस आपने कहा, इसमें बाईस अरब लीग के मेंबर्स हैं, इक्कीस यहाँ पर थे, ये जुड़ के क्या अपना भविष्य खुद निर्धारित करेंगे?
जी। जी।
ये सब प्रश्न चिन्ह इस वक्त दुनिया में है।
और कम से कम मुझे लगता है कि इसमें शी जिनपिंग ने जो ये कूटनीतिक दाव चला, जिस तरह से विजिट पूरी प्लान हुई दिखाई देती है, वो एक अमेरिका को सीधे सीधे अभी तक जो अमेरिका की कूटनीति रही उसको सीधे चुनौती देती है। इसमें एक अहम बात जिस पे मैं चाहूंगी प्रबीर ध्यान दिया जाना चाहिए कि जो रियाद डिक्लेरेशन है उसमें फिलिस्तीन, फिलिस्तीन और फिलिस्तीन है, और बाकायदा ये कहना कि फिलिस्तीन में जो इनजस्टिस चल रहा है, जो अन्याय चल रहा है, वो अनिश्चितकालीन तक नहीं चल सकता। तो ये एक बहुत बड़ा संदेश रियाद डिक्लेरेशन से मुझे दिखाई दिया। मेरी दिलचस्पी है इसलिए मैंने इसी को उठा के पहला सवाल आपसे पूछा।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, पर इस पे पूरी, जिसको हम तीसरी दुनिया कहते हैं, उसमें चीन भी शामिल है, रूस भी उसमें शामिल है, सभी कहते हैं कि फिलिस्तीन जो के साथ जो हो रहा है अन्याय है, घोर अन्याय हो रहा है। तो सवाल है कि उसको बदले कैसे, और वो तभी बदल सकती है जब अमेरिका का भार दुनिया में और वेस्टर्न यूरोप की कुछ चंद एक्स कॉलोनियल कंट्रीज की भार दुनिया में कम होती है और कम से कम एक भारसाम्य इक्विलिब्रियम स्थापित होता है कि दुनिया की सब हिस्सों की बोलने का और करने की आज़ादी है और अंतर्राष्ट्रीय बागडोर सिर्फ अमेरिका और उसकी कुछ मित्रों के हाथ में नहीं है।
जो इक्विलिब्रियम है। हम्म।
दूसरी बात आपने जो कहा उसको साथ जोड़ते हुए मैं ये कहना चाहूँगा, दूसरी अहम बात है कि बेल्ट रोड इनिशिएटिव जो चीन ने शुरू की थी और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो भी चीन के इनिशिएटिव में हुई थी, इनकी इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस सबसे बड़ा ये है कि अगर वेस्ट एशिया उसके साथ जुड़ता है तो इकोनॉमी अलग दिशा में जाने की संभावना है।
अख्तियार कर सकती है। हम्म।
इसमें ये नहीं है कि चीन की इन्फ्लुएंस और इकोनॉमिक भार इन जगहों पे ज़्यादा पड़ेगा, पर एक इक्वल इकोनॉमिक रिलेशनशिप देशों के बीच में कायम होने की संभावना है, जो कि डब्ल्यूटीओ जो अमेरिका केंद्रित था, या जो मैंने कहा कि जो पहले अमेरिका अपने आप को मानता था कि मैं ही दुनिया का नेता हूँ, ये इन चीज़ों से बदल के एक मल्टीलैटरल सचमुच इकोनॉमी की संभावना नज़र आती है। ये इस दिशा में एक छोटा कदम है, इसको ये मान के चलना चाहिए। संकेत है, संकेत कहाँ पहुँचेगा देखने की ज़रूरत है।
हम्म। जी, लेकिन एक पहल हो गई और वो पहल ऐसी है जिसके लिए मुझे लगता है कि अभी तक जो वेस्ट वर्ल्ड था, जो मान के चल रहा था कि ये पूरा वेस्ट एशिया उनके पास है और ख़ास तौर से तेल उत्पादक देश उनके पास है, वहाँ पर तस्वीर में एक बड़ा क्रैक जिसे कहें, बड़ी एक दूसरी तस्वीर पेश, कम से कम ये समिट, ये मुलाकात, और जिस तरह से दोनों तरफ से तस्वीरें आई, दोनों तरफ से ये पता चल रहा है कि और भविष्य का रियाद डिक्लेरेशन है, उसमें बहुत सी चीज़ें हैं, वो कितनी होंगी वो तो खैर हम आगे देखेंगे ही, लेकिन उससे लग रहा है कि काफ़ी इकोनॉमिक इंटरेस्ट इन देशों के मिल रहे हैं, आर्थिक साझेदारी की तरफ यह इलाका बढ़ता दिखाई दे रहा है। अब प्रबीर, हम चलेंगे लातिन अमेरिका की तरफ। लातिन अमेरिका एक बहुत समय से अलग-अलग वजहों से चर्चा में रहा। उसकी सबसे बड़ी चर्चा ये थी कि बड़े पैमाने पे वामपंथ, वामपंथ के प्रति झुकाव वाली सरकारें उभार दिखाई दे रहा है। ऐसे में Peru में जो हुआ, क्योंकि Peru एक बहुत अहम देश है लातिन अमेरिका का, और पिछले छः सालों से जिस तरह की उठापटक वहां पर है, छः साल में छः राष्ट्रपति, फिर अभी जो पेत्रो चुनकर आए थे, उनका बाहर जाना, उनकी जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनका प्रेसिडेंट बनना, ये सारा घटनाक्रम आखिर इसके पीछे वजह क्या दिखाई देती है?
देखिए, पे, Peru एक्चुअली छोटा मुल्क है, बहुत बड़ा मुल्क नहीं है लैटिन अमेरिका में, तो इस हिसाब से अहमियत अगर देखा जाए तो इतना राजनीतिक अहमियत Peru का नहीं है। Peru में जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सही है, पिछले छः साल में बहुत सारे राष्ट्रपति उन्होंने देखा, और इनकी पिछले चुनाव में जो दो साल पहले हुआ, पेड्रो का इसीलिए जीतना भी था कि वो एग्जिस्टिंग जितने राजनीतिक दल या फिगर्स थे उन उनसे काफ़ी नाराज़ थे उनकी जनता। तो उन्होंने एक स्कूल टीचर जिनको राजनीतिक रूप से कोई नहीं जानता था उनको इसीलिए इसके रिएक्शन में चुना था।
हम्म। हम्म, क्योंकि हमने उस समय भी बात की थी और उस समय भी आपने कई आशंकाएं जताई थी जो आगे चल के तकरीबन उसी तरह से जमीन पर अमल होती दिखाई दी। आपने कहा था कि राजनीतिक परिपक्वता की कमी है और अनुभव उस तरह का नहीं है।
तो उनके पेट्रो का जो फेलियर रहा है, जो एग्जिस्टिंग दूसरे पार्टी जो उनके साथ थे उनका भी है कि एक साथ कैसे चले इस भेदभाव के अलावा देख रखते हुए कैसे चले वो कर नहीं पाए। और इस पे परिपक्वता की कमी तो दिखती है पेट्रो के ख़ास तौर से, वो पूरी तरह से अपने आप को आइसोलेट कर लिया। और जो कहते हैं कि राइट विंग फोर्सेस है वो जिस तरह से वहाँ पर अमेरिका दूसरों का समर्थन उनको मिलता है, तो उसका एक पक्ष ये है कि कैसे पेड्रो सरकार को सिर्फ न गिराए पर उसको उनकी समर्थकों के बीच में कैसे दरार डाले।
कर रहा है।
तो उस पर
हाँ, और उनकी साख गिरा दे, साख खत्म हो जाए।
तो उसका ये है कि वो चीज़ वो कायम कामयाब हुए, इसमें कोई दो राय नहीं है। और पेड्रो का जाना और इस तरह से जाना, उन्होंने करीब करीब रेडियो टेलीविज़न पे कुघोषणा कर दी कि सब कुछ डिसॉल्व डिसॉल्व कर दिया, सब कुछ ये कर दिया।
हाँ, इमरजेंसी अनाउंस कर दी, सब कुछ कर दी,
तो इसीलिए उनके खिलाफ बगावत की दावा भी करके उनको अभी अरेस्ट कर लिया, तो गिरफ्तार कर लिया।
हम्म, गिरफ्तार किया गया।
तो ये सब देखते हुए जो परिपक्वता कभी एक हिसाब से, दूसरी तरफ से राइट विंग का एक लिमिटेड विक्ट्री देख सकते हैं। और ये लैटिन अमेरिका में लगातार हुआ है, चुनाव से जीत के जो आता है उसको गिराया जाता है अगर वो अमेरिका परस्त नहीं है। तो ये तो बहुत पुरानी बात है, उसका कंटिन्यूएशन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर इसीलिए हुआ कि विपक्ष दल माने वामपंथी दल जो थे, जो अमेरिका को मुखालफत करते हैं, उनके अंदर यूनिटी नहीं थी और पेड्रो का खुद की परिपक्वता नहीं थी, अनुभव नहीं था कि कैसे ऐसे कोalition को चलाए। तो उसका जो छवि थी कि मैं राजनीतिक नहीं हूँ, मैं इन दलों में नहीं हूँ, मैं एक बाहर का आदमी हूँ।
हम्म, हाँ, और बाद में उन्होंने कहा कि भाई वाम विचारधारा जिस पार्टी से वो चुन कर आए उससे भी उन्होंने अपने को डिस्टेंस किया। और इस समय जो Peru को पहली महिला राष्ट्रपति मिली हैं दीना बोलुआर्ते, वो भी तकरीबन इसी तरह के स्टैंड के साथ आई हैं।
हाँ, पर देखना पड़ेगा कौन किसको कितना समर्थन करता है और कैसे वो जो पॉलिटिकल पार्टीज है, जो वामपंथ है, वो कैसे इस तरह के क्राइसिस से मैच्योरिटी पा सकते हैं कि परिपक्वता अगर नहीं हुआ तो राजनीति में आप इलेक्शन जीत सकते हैं, पर इसके बाद शासन कैसे करेंगे वो भी देखना पड़ेगा। शासन करना आसान नहीं है, क्योंकि छोटा सा मुल्क उसको गिराना में इतना बड़ा मुल्क अमेरिका अगर लगा हुआ रहता है तो ये मुश्किल है, मान के चलना पड़ेगा।
जी।
इनकी चलाना जितना जितना आसान है चलाना उतना आसान नहीं है। पर एक हिसाब से ये लेफ्ट की इन मैंने को पहले भी हम चर्चा कर चुके हैं, बहुत सारे लेफ्ट गवर्नमेंट लैटिन अमेरिका में आए हैं, ख़ास तौर से इम्पोर्टेंट मुल्क जो है उनमें आए हैं। एक छोटा सा देश Peru हो सकता है, पर उसमें एक ब्रेक है कि एक वामपंथ सरकार आने के बाद दो साल बाद गिरा है। देखना पड़ेगा आगे क्या क्या होता
जी, तो आगे पता चलेगा कि दीना कितना नियंत्रण रख पाती हैं। और अभी तक तो लगता है कि थोड़ा जो संकट, मतलब ऐसा संकट था जिससे बिल्कुल वाकई कू हो सकता था, दक्षिण पंथ वापस सत्ता पे काबिज हो सकता था, वैसा होता अभी तक तो नहीं दिखाई दे रहा है दीना के राष्ट्रपति बनने से।
है। भविष्यवाणी करना बड़ा मुश्किल है, पर यह बात तो है कि हमें उतार चढ़ाव राजनीति में मान के चलना चाहिए कि उतार होता है, चढ़ाव भी होता है, तो दोनों को फेस कैसे करें, राजनीतिक परिपक्वता यही है।
हाँ। जी, इसी के साथ साथ हमें दिखाई देता है कि लातिन अमेरिकी देश Argentina में भी एक बड़ी उठापटक की तैयारी हो रही है। जिस तरह से वहां पर जो उपराष्ट्रपति हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं क्रिस्टीना, उनके खिलाफ मामला बना है, छह साल की उनको सजा सुनाई गई है, अभी गिरफ्तार नहीं है क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट हैं। क्या हो रहा है Argentina में?
देखिए, क्रिस्टीना किर्शनर वो बहुत एक धारा की इस वक्त सिंबल है, जो उनकी पहले उनकी पति नेस्टर किर्शनर थे, वो प्रेसिडेंट थे, अहमियत थी उनकी बहुत बड़ी Argentina की राजनीति में। और ये क्रिस्टीना किर्शनर इसी चीज़ को आगे बढ़ा रही थी और वो अगले चुनाव में वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट होने की उनकी सबसे बड़ी संभावना थी और शायद तब उसमें वामपंथ के तरफ से सबसे अच्छा कैंडिडेट वही बनते।
जी, क्योंकि काफी लोकप्रिय हैं वो।
तो इसीलिए उसके ऊपर एक कू अटेम्प्ट भी, मारने की अटेम्प्ट भी हुई थी, हमला भी हुआ था।
हाँ, उनके ऊपर हाँ पिस्तौल लगाया गया था।
पर ये जो चीज़ है इस वक्त, ये इस जिसको कहते हैं लॉफेयर, कि कानून इस्तेमाल करके कैसे वामपंथी लीडर्स को आप पावर से हटाए, ये तो उनको चुनाव लड़ने न दिया जाए। उनको वाइस प्रेसिडेंट पद से इससे निकाल नहीं पाएंगे, वो तो हकीकत है, पर चुनाव में लड़ने नहीं दे पाएंगे, जैसे लूला के साथ हुआ था कि हाँ, तो बिल्कुल वही मॉडल है कि कोर्ट को अपना कब्जे में रख के कोर्ट के ज़रिए जो आम जनता की जो मत है उसको आप कैसे बर्खास्त कर सकते हो, उसकी कोशिश है।
लेकिन चुनाव लूला के साथ हुआ ब्राजील में।
यही चीज़ लूला के साथ हुआ था जिसीलिए बोल्सोनारो जीते थे। उस वक्त अगर लूला कैंडिडेट है तो बोल्सोनारो शायद नहीं जीतने।
जीतने का संभावना नहीं होता।
और इस वक्त किर्शनर को अगर क्रिस्टीना किर्शनर को अगर वो प्रेसिडेंशियल चुनाव 24 पे लड़ने दे नहीं दे पाते हैं तो शायद उस तरह के वामपंथी कैंडिडेट चुनाव में नहीं आ पाएगा। यही कोशिश अर्जेंटीना में इस वक्त है। ये इसको कहते हैं लॉ फेयर, कि कानून इस्तेमाल करके कैसे आप राजनीति को बदल सकते हो अगर आम जन, जनता की मत आपके साथ नहीं है। यही अमेरिका की कोशिश इस वक्त लैटिन अमेरिका में लगातार रही है, चाहे कू हो चाहे इसको लीगल कू कह सकते हैं, लीगल कू करने की कोशिश।
तो इसका असर पड़ सकता है और ये आगे दिखाई देगा कि किस तरह से ये लड़ाई आगे जाती है अर्जेंटीना में।
अर्जेंटीना का बहुत बड़ी लड़ाई इस वक्त आर्थिक है, पर उसको आज चर्चा ना करें, और एक दिन चर्चा करेंगे अर्जेंटीना के आर्थिक क्राइसिस क्या है, आईएमएफ वगैरह क्या रोल प्ले कर रहे हैं इन जगहों पे।
जी। लोन, जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जो हर बार हम अपने शो में पड़ताल दुनिया भर में आपके साथ साझा करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय खबर जो बाहर से दिखती है, भीतर से उसमें बहुत अलग-अलग पहलू होते हैं और इसलिए बहुत जरूरी है पैनी तीखी नजर देखना कि किस तरह से कौन से देश साथ आ रहे हैं, क्या गठबंधन हो रहा है और उन गठबंधनों के पीछे राजनीति क्या है। इसलिए आपसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए padtal duniya bhar ki NewsClick. शुक्रिया।